Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए उत्तराखंड ज्ञानकोश भाग नौ है आज। इसमें डिस्कस करेंगे चौ वर्ण से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण शब्दों के बारे में। और देखिए उत्तराखंड ज्ञानकोश एक महत्वपूर्ण सीरीज है। Ukpsc प्रारंभिक परीक्षा हो या Uksssc का कोई भी एग्जाम हो, उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए आज रिजल्ट आ चुका है उत्तराखंड पीसीएस मुख्य परीक्षा का। और देखिए जो लोग अब तैयारी करेंगे आगामी उत्तराखंड पीसीएस की, तो उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है अपने राज्य की संस्कृति को जानना, अपने राज्य की संस्कृति से जुड़े हुए शब्दावली को जानना और अन्य महत्वपूर्ण प्लेसेज को जानना, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन बनते हैं। लोक संस्कृति और कला ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ से हर एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं हमेशा से, ठीक है। तो चलिए देखेंगे उत्तराखंड ज्ञानकोष आज चौ वर्ण के महत्वपूर्ण शब्दों को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला नाम है चंडाक। तो देखिए चंडाक एक महत्वपूर्ण हिल स्टेशन है एक हिसाब से, ठीक है, और पिथौरागढ़ जनपद मुख्यालय से सात किलोमीटर दूर इसकी लोकेशन है। और ये चंडाक जो प्लेस है, यहाँ पर एक मिशनरीज एक हॉस्पिटल भी खोला गया था काफ़ी पहले, ठीक है। और इसके साथ साथ बोलूँ मैं, यहाँ पे एक महत्वपूर्ण मंदिर है जो कि पूर्व में कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, मोस्ट मानव मंदिर, मोस्ट मानव मेला भी यहाँ पे आयोजित होता है, ठीक है। चंडाक में ही स्थित है मोस्ट मानव मंदिर। यहाँ पर अगस्त माह में काफ़ी अच्छा मेला लगता है और लोक मान्यता है कि इस मेले में वर्षा अवश्य होती है, मतलब देवता का आह्वान ऐसा होता है कि वर्षा हो जाती है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है चंडाक। चंडाक में याद भी रखना है, एक महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पे डिस्कस किया नहीं मैंने कि यहाँ पे मिशनरी, मिशनरीज वाला जो आ, आ, कई भागों में उत्तराखंड में खोला गया था ना लेप्रोसी के लिए, कोढ़ी खाना था यहाँ पे, ठीक है, लेप्रोसी कुष्ठ रोग होता है जो, उसके लिए यहाँ पे खोला गया था काफ़ी पहले, अब तो बिल्कुल जीर्ण शीर्ण हो चुका है ये। नेक्स्ट देखिए चट्टी। तो चट्टी जो शब्द है देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी बार आपने सुना होगा, जैसे हनुमान चट्टी, मंडल चट्टी, भैरव चट्टी, फूल चट्टी, गढ़वाल में काफ़ी ऐसे ही नाम आपने सुने होंगे। तो चट्टी स्पेशली होता है गढ़वाल मंडल में जो तीर्थ यात्री जाते हैं। गढ़वाल में देखा जाए तो चार के चार धाम जो हैं वो गढ़वाल में ही स्थित हैं, ठीक है। और उन चार धाम यात्रा में जो धर्मशालाएँ बनती थी उस धर्मशाला के लिए प्रयुक्त होता था ये शब्द, ठीक है। तो विश्राम घर या धर्मशाला के लिए प्रयुक्त शब्द है चट्टी। अगला देखिए चंडाल कोट। तो चंडाल कोट देखिए काफ़ी कम बुक्स में दिया गया है और उत्तराखंड ज्ञानकोश में आपको ये लाभ मिलता है, मैं हमेशा बोलता हूँ, ठीक है। आपने पढ़ा होगा चंपावत जनपद में एक मशहूर किला था जहाँ से चंद वंश की शुरुआत हुई, जिसको हम जानते हैं राजबुंगा किला के नाम से, ठीक है। तो राजबुंगा किले से भी बड़ा किला है ये देखा जाए तो चंडाल कोट, ठीक है। चंपावत में गांव है ढकाना गांव, तो ढकाना गांव में ही ये किला स्थित है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए चंडी देवी। तो चंडी देवी मंदिर काफ़ी फेमस है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। हरिद्वार में एक तरफ विल्व पर्वत पर मनसा देवी का मंदिर है, ठीक उसके सामने वाली डायरेक्शन में नील पर्वत पर प्रसिद्ध चंडी देवी का मंदिर है, ठीक है, नील पर्वत पर ध्यान रखेंगे। और चंडी देवी मंदिर का निर्माण करवाया था जम्मू के राजा थे सुजीत सिंह, इन्होंने करवाया था अठारह सौ छियासी में, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। और देखिए 1997 में यहाँ पे रज्जू मार्ग स्थापित किया गया। अगर आप पैदल चलने में असमर्थ हैं तो आप रज्जू मार्ग का भी सहारा ले सकते हैं चंडी देवी मंदिर पे जाने के लिए, क्योंकि चंडी देवी और मनसा देवी मंदिर दोनों ही इन पर्वत चोटियों पर स्थित हैं। चंडी देवी है नील पर्वत पर और मनसा देवी है विल्व पर्वत पर। नेक्स्ट देखिए चंद्र कुंवर बर्तवाल। तो इनको कौन नहीं जानता, अल्पायु में ही हमें छोड़कर चले गए ये, लेकिन इनकी कुछ साहित्यिक रचनाओं के आधार पर इनकी तुलना हिंदी के महान साहित्यकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी से की जाती है। तो इनका जन्म हुआ था, जन्म वर्ष याद रखें क्योंकि पूछा जाता है, रुद्रप्रयाग जनपद के मैकोटी गांव में 20 अगस्त 1919 को हुआ था इनका जन्म। इनके पिता का नाम भोपाल बर्तवाल था। यूके ट्रिपल एस सी में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं ऐसे भी कभी कभी कि इनके बचपन का नाम क्या था या इनका अन्य नाम क्या था, पिता का नाम क्या था, पिता का पेशा क्या था। चंद्र कुमार बर्तवाल के जो पिता थे भोपाल बर्तवाल थे, पेशे से अध्यापक थे। और चंद्र कुमार बर्तवाल की मैंने बोल दिया, रचनाओं के आधार पर इनकी तुलना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के साथ की जाती है। और इनका एक प्रसिद्ध कविता संग्रह है जिसका नाम है हिमवंत, जो कि 1945 में प्रकाशित हुआ। इसके मात्र दो वर्ष बाद मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस में मात्र 28 वर्ष की उम्र में इनका देहांत हो गया। और इसके साथ साथ इनका एक, इनकी एक रचना है काफल पाको, सर्वश्रेष्ठ गीत के रूप में बाहर निकला हो काफल पाको, ठीक है। अगला देखिए चंद्रबदनी, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और टिहरी गढ़वाल की एक हिसाब से पहचान है ये मंदिर और काफ़ी श्रद्धा है लोगों के मन में इस मंदिर के लिए। तो टिहरी गढ़वाल में एक पर्वत है चंद्रकूट पर्वत, तो चंद्रकूट पर्वत पर स्थित एक महत्वपूर्ण ये माँ का मंदिर है, चंद्रबदनी माँ का मंदिर। और सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पे पॉइंट बनता है कि इसके निकट ही एक प्राकृतिक श्री यंत्र स्थापित है, ठीक है। तो श्री यंत्र ध्यान रखना है आपने, चंद्रबदनी मंदिर के निकट है। क्वेश्चन बन सकता है आगामी परीक्षाओं में कि उत्तराखंड के किस मंदिर के निकट एक प्राकृतिक श्री यंत्र स्थापित है, तो यह है चंद्रबदनी टिहरी गढ़वाल। नेक्स्ट देखिए, ये भी जानते हैं आप, काफ़ी बड़ा नाम है चंद्र सिंह गढ़वाली, ठीक है। तो चंद्र सिंह गढ़वाली, इनका जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यानवे को पौड़ी गढ़वाल में, चौहान पट्टी है वहाँ पे एक रौणासेरा गांव है, तो वहाँ पे ये पैदा हुए। और उसके बाद अठारह वर्ष की उम्र में दो बट्टा उनतालीस गढ़वाल राइफल्स में भर्ती हो गए। प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया, उसके बाद डिमेरिट हो गए। पहले क्या होता था अंग्रेजों के टाइम पे कि विश्व युद्ध के टाइम तो वो लोग यहाँ के लोगों को फटाफट भर्ती करते थे, लेकिन उसके बाद डिमोशन करते थे, वो हवलदार को सिपाही बना देते थे, ठीक है, सिपाही को घर जाने को बोलते थे। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद ये भी इनका भी डिमोशन हुआ। फिर उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण दौर आया देश में, असहयोग आंदोलन चला, अन्य महत्वपूर्ण आंदोलन चले, उसका व्यापक प्रभाव पड़ता था इन लोगों पर भी। और आ, इनकी पोस्टिंग हुई 1930 में, पेशावर में एक किस्सा खानी बाजार है, तो वहाँ पर इन्होंने निहत्थे अफगान सत्याग्रह कर रहे थे। अंग्रेज़ों ने ऑर्डर दिया कि इन पे गोली चलाओ और इन्होंने मना कर दिया। इन्होंने बोला गढ़वाली सीज फायर, ठीक है, बंद करो फायर को। तो इन पे राजद्रोह का मुकदमा फिर दायर हुआ और उसके बाद इन्हें काला पानी भेज दिया गया। और लेकिन इस घटना के लिए इन्हें क्या हुआ, ये पूरे हिंदुस्तान में हीरो बन गए। तब से इन्हें बोला जाने लगा पेशावर कांड का नायक। काफ़ी बार ये क्वेश्चन बन चुका है कि पेशावर कांड का नायक किसे बोला जाता है। और पेशावर कांड हुआ था तेईस अप्रैल 1930 को। कहाँ पे हुआ था? पेशावर में एक प्लेस है किस्सा खानी बाजार। नेक्स्ट देखिए चंपावती देवी। तो आप सिंपली इसको याद रख सकते हैं, कनेक्ट करना है, चंपावती देवी मतलब चंपावत जनपद, ठीक है। तो जो कत्यूरी शासक हुए उत्तराखंड में और साथ ही चंद शासक, उनकी कुलदेवी इष्ट देवी के रूप में प्रख्यात थी चंपावती देवी। नेक्स्ट देखिए चंपुली। तो चंपुली क्या है? तो ऐसे शब्द आपको देखने को मिल सकते हैं Ukpsc प्रारंभिक में, Uksssc में तो नॉर्मल क्वेश्चन बनेंगे। देखिए मैं आपको आज सिंपली ये बोलना चाहता हूँ, काफ़ी लोग ये सोच रहे हैं कि Uksssc जिस पैटर्न पे एग्जाम बना रहा है, क्वेश्चन पेपर बना रहा है, लेकिन मैं आज आपको दावे के साथ बोलता हूँ कि आप परीक्षा वाणी पर भरोसा बनाए रखें। परीक्षा वाणी बुक का आप बारीकी से अध्ययन करें, एक एक फैक्ट, एक एक पॉइंट को आप याद रखें परीक्षा वाणी से। ये सबसे महत्वपूर्ण बुक है उत्तराखंड के संदर्भ में, मैं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ बोल रहा हूँ। बाकी किताबें आप पढ़िए, उत्तराखंड का जैसे समग्र इतिहास है, साथ ही उत्तराखंड समग्र ज्ञानकोश है बलोदी जी की, इन पुस्तकों को भी पढ़िए थोड़ा थोड़ा। ऐसा नहीं है कि काफ़ी किताबें ले ली, केदारखंड, मानसखंड, अला फला, और अपने पे ही बर्डन बढ़ा दिया आपने। बाकी चीज़ें तो आपको यहाँ पे मिल ही रही है ना, जैसे ज्ञानकोश आपको यहाँ पे मिल रहा है, तो आप परीक्षा वाणी पे पकड़े बनाइए, एक एक पॉइंट को याद रखिए, बिल्कुल मुँह जबानी याद होना चाहिए आपको परीक्षा वाणी का एक एक फैक्ट। यही समूह को निकालने का अचूक प्रयास है, क्योंकि समूह में चालीस नंबर की है UttarakhandGk, हमेशा UttarakhandGk के चक्कर में ही ना रहें। आपको सामान्य अध्ययन, जीके, करंट अफेयर और हिंदी भी तो कंप्लीट करनी है, तो वहाँ भी थोड़ा फोकस बनाइए। तो चंपुली पे आते हैं। चंपुली देखिए सौका जनजाति का एक परंपरागत सामूहिक लोक नृत्य है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। यहाँ पे मिलते हैं हो गया, मिलते हैं नहीं, लोक नृत्य है ये, ठीक है। चंपुली सेम लाइक रिंग डांस की तरह होता है ये, लेकिन आधुनिक समय में ये विलुप्त हो गया, अब धीरे धीरे ये प्रथा खत्म हो चुकी है। अगला देखिए चमै थोचिम। तो चमै थोचिम क्या है? तो जो पूर्वी भोटांतिक क्षेत्र है पिथौरागढ़ जनपद का, पूर्वी भोटांतिक क्षेत्र में जो सगाई होती है, एंगेजमेंट, एंगेजमेंट को बोला जाता है चमै थोचिम, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और चौदास घाटी में, यहीं पे है देखिए, चौदास घाटी भी पूर्वी भोटांतिक क्षेत्र में आती है धारचूला से ऊपर, तो चौदास घाटी में इसको चमै थोमो कहा जाता है, ठीक है। तो चमै थोमो और चमै थोचिम ये दोनों ही क्या हैं आपका एंगेजमेंट के समय यूज होने वाला शब्द है। अगला देखिए चूसिले गैमो, ठीक है। तो चूसिले गैमो क्या है? तो सगाई के लिए तो ये शब्द यूज होता है, और चूसिले गैमो है पूर्वी भोटांतिक बोली में प्रेम विवाह हेतु प्रयुक्त शब्द है। तो पूर्वी भोटांतिक क्षेत्र में कोई भी अगर लव मैरिज करते हैं तो उस लव मैरिज को बोला जाता है चूसिले गैमो।
नेक्स्ट चांदपुरी गढ़ी, देखिए चांदपुर गढ़ी तो काफ़ी फेमस है। गढ़वाल का इतिहास अब Unacademy पर आपको मिल जाएगा एक दो दिनों में, ठीक है। कोर्स वहाँ पे पाँच लेसन के बाद ही कोर्स पब्लिश होता है, तो वहाँ पे काम शुरू हो चुका है। तो चांदपुर गढ़ी देखिए यहीं पे शुरू हुआ था परमार पंवार वंश, परमार शासकों की पहली राजधानी रही। और यहीं पे धार नगरी गुजरात से जो शासक आया था कनकपाल, उसका राज्य अभिषेक भी यहीं पे हुआ था। कनकपाल को ही पहला पंवार शासक माना है अधिकांश इतिहासकारों ने, ठीक है। तो जल्दी ही शुरू होगा Unacademy पर, मैं आपको अपडेट दे दूंगा इसका। चार बूढ़ा, तो चार बूढ़ा देखिए मैंने पढ़ा दिया आपको, चंद साम्राज्य में ये पढ़ा हमने, चंद जो इतिहास पढ़ा। तो वहाँ पे देखिए जब सोमचंद ने राजबुंगा किले में चंदवंश की स्थापना की थी, ठीक है, वो मुख्यालय था राजबुंगा किला, उसके चारों तरफ चार किले बनाए, दो तीन चार। ये चार किलों में उसने चार अलग अलग क्षत्रिय वर्ग के लोगों को नियुक्त किया था, ठीक है, इन चार किलों में, जिनको बोला गया चार बोरा। और ये चार क्षत्रिय वर्ग के लोग कौन कौन थे? कार्की, तड़ागी, बोरा और चौधरी, ठीक है। अच्छे से जानना है तो आप Unacademy लर्निंग ऐप पर चंद वंश का इतिहास जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी है। नेक्स्ट देखिए चाली, तो चाली क्या है? तो ये कुमाऊं क्षेत्र में एक नृत्य गीतों से संबंधित शब्द है जो कि ठुलखेल होता है। ठुलखेल सेम रिंग डांस की तरह ही होता है, ठीक है। यहाँ पे हाव भाव वाला नृत्य किया जाता है ठुलखेल में, तो उसी ठुलखेल को चाली भी कहा जाता है। अगला देखिए चूड़ा, तो चूड़ा एक देखिए अल्पाहारी खाद्य पदार्थ है, ठीक है, जिसको हम सफ़र में ले जा सकते हैं। प्राचीन उत्तराखंड में लोग ऐसा ही करते थे, महिलाएं जैसे जंगल में जाती थी घास काटने, कोई महिलाएं यात्रा पे जा रही थी तो वो अपने साथ चूड़ा ले जाती थी। तो उत्तराखंड और उत्तर भारत में काफ़ी फेमस है ये। हाँ, देखिए आपने देखा होगा रेडीमेड भी आता है बाज़ार में चूड़ा, चूड़े आते हैं बाज़ार में। हाँ, तो धान को भून कर, जो धान होता है धान को भूना जाता है, ठीक है, भिगा कर पहले भूना जाता है, फिर उसके बाद कूट लिया जाता है, तो चपटा हो जाता है चावल का आकार बिल्कुल, ठीक है। और ये चूड़े काफ़ी बार यूज किए जाते हैं उत्तराखंड के कुछ क्षेत्रों में, जब एक महत्वपूर्ण पर्व होता है भैया दूज, तो भैया दूज के दिन बहनें अपने भाइयों के सिर में इन चूड़ों को रखती है और उसकी दीर्घ आयु की कामना करती है। लेकिन जौनसार क्षेत्र में चूड़ा को क्या कहा जाता है? बुकना। बुकना मतलब बुकाना, बुकाना मतलब खाना, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बुकना इसलिए बोला जाता है क्योंकि जो चावल के खाजे होते हैं उन्हीं की तरह इनको खाया जाता है। नेक्स्ट है देखिए चितई मंदिर। चितई मंदिर तो काफ़ी फेमस एक टेम्पल है, अल्मोड़ा जनपद में लोकेटेड है। और चितई मंदिर की सबसे बड़ी बात यह कि इसको गॉड ऑफ जस्टिस बोला जाता है, ठीक है, न्याय का देवता। तो यहाँ पर क्या करते हैं देखिए, काफ़ी श्रद्धालु आते हैं यहाँ पे भारत के विभिन्न क्षेत्रों से, ना केवल उत्तराखंड से। और अगर उनकी कोई भी प्रार्थना पूरी ना हुई, जैसे किसी का कोर्ट में केस चल रहा हो, अगर वो केस पूरा नहीं होता तो वो अर्जी, एक एप्लीकेशन लिखता है और एप्लीकेशन को मंदिर पर टांग देता है। ऐसे लोगों की मन्नतें वगैरह, अगर आप चितई गोलू मंदिर विजिट करेंगे अल्मोड़ा का, तो वहाँ पे आपको पूरी एप्लीकेशंस लगी हुई दिखेंगी मंदिर के चारों तरफ, ठीक है। तो न्याय के देवता के नाम से फेमस है इसलिए चितई मंदिर। और काफ़ी लोग यहाँ पर विवाह करना भी शुभ मानते हैं, इसलिए जो मैरिज सीज़न होता है उत्तराखंड में, तो काफ़ी लोगों का यहाँ पे आपको विवाह होते हुए भी देखा देखा जा सकता है। काफ़ी लोग विवाह करने यहाँ पे आते हैं। बोला जाता है कि इस मंदिर में विवाह करने से लाइफ लॉन्ग बॉन्डिंग बनती है।
नेक्स्ट देखिए चित्रशिला। तो चित्रशिला देखिए देहरादून में कालसी में है एक चित्रशिला जो महत्वपूर्ण है और मेन है, और दूसरा एक चित्रशिला और है जो कि हल्द्वानी के रानीबाग में है, गौला नदी के तट पर, ठीक है। अब हम बात करेंगे पहला वाला चित्रशिला, ये महत्वपूर्ण है। चित्रशिला, शिला मतलब पत्थर, तो बड़ा सा एक पत्थर है कालसी में जिस पर अशोक के चौदह शिलालेख भी लिखे हुए हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। विशाल पाषाण है, पाषाण का मतलब पत्थर होता है। तो चित्रशिला आपने ध्यान रखना, क्वेश्चन अगर बनेगा तो कालसी वाला ही बनेगा, क्योंकि दूसरा जो चित्रशिला है ये उतना फेमस नहीं है, केवल यहाँ पे एक टेम्पल है उसकी वजह से फेमस है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये है वो टेम्पल जो चित्रशिला रानीबाग में स्थित है, ठीक है। तो भगवान शिव को समर्पित है चित्रेश्वर महादेव का मंदिर, रानीबाग में स्थित है, चित्रशिला के ही निकट स्थित है। यहाँ पर जो मकर संक्रांति होती है, उत्तरायण और साथ ही शिवरात्रि, ठीक है, तो दो जो पर्व हैं हिंदू धर्म के, इन दो पर्वों में यहाँ पे विशिष्ट मेले का आयोजन होता है। नेक्स्ट है देखिए चुनिया। तो चुनिया क्या है? तो देखिए गढ़वाल मंडल के चमोली जनपद में खासकर, ठीक है, तो चुनिया होता है जो सात प्रकार के अनाज होता है। सात प्रकार के अनाज बोलो तो मैं गेहूं, चावल, कोंदो, ज्वार, बाजरा, राई, आलगी, ठीक है, इन सभी को मिक्स करके इनका आटा बना लिया जाता है और उस आटे से निर्मित एक विशिष्ट व्यंजन है चुनिया, ठीक है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए चैती मेला। तो चैती मेला काफ़ी मशहूर मेला है, काफ़ी बार पूर्व एग्जामों में पूछा जा चुका है ये समूह के एग्जामों में कि चैती मेले का आयोजन किस जनपद में होता है या किस प्लेस में होता है। तो देखिए उधम सिंह नगर जनपद में गोविशांग, प्राचीन नाम काशीपुर, ठीक है, तो काशीपुर में चैती देवी मंदिर है, आप सभी को पता है। उस चैती देवी मंदिर में ही या उस चैती देवी मंदिर के एक हिसाब से धार्मिक आस्था से जुड़ा हुआ एक मेला है चैती मेला, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए चैतोल। तो देखिए चैतोल एक धार्मिक उत्सव है जो कि स्पेशली पिथौरागढ़ जनपद, सोर घाटी जिसको बोला जाता है, तो पिथौरागढ़ जनपद के विभिन्न क्षेत्रों में चैतोल मनाया जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ अल्मोड़ा, चंपावत के कुछ क्षेत्रों में भी चैतोल काफ़ी फेमस है और ये खासकर चैत्र के नवरात्रों में ही सेलिब्रेट होता है। अगला है चौदास। तो चौदास घाटी जो है पूर्वी भोटांतिक क्षेत्र में है ये घाटी, ठीक है। धारचूला जो पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है एक तहसील, तो धारचूला से ऊपर जब हम जाते हैं तो वहाँ पे है दारमा, चौदास वगैरह घाटियाँ। तो दारमा परगने की ही एक पट्टी है चौदास घाटी। अगला देखिए चौपखिया देवालय। तो चौपखिया देवालय ये भगवान शिव को समर्पित है और कुमाऊं मंडल के जनपद पिथौरागढ़ में एक गांव है वड्डा गांव, तो वड्डा गांव में ही ये चौपखिया देवालय स्थित है।
नेक्स्ट देखिए चौथौकी। तो चौथौकी क्या था देखिए, तो देखिए जैसे आपने पढ़ा, मैंने आपको कुमाऊं वंश, जो कुमाऊं का चंद वंश पढ़ाया था, वहाँ पे मैंने आपको एक वर्ड पढ़ाया था चौथानी, ठीक है। कुमाऊं क्षेत्र में चार वर्ग के ब्राह्मणों को चौथानी कहा जाता था। ठीक वैसे ही गढ़वाल के राज दरबार में भी चार प्रकार के गंगाड़ी ब्राह्मणों को चौथों की कहा जाता था। तो ये चार प्रकार के जो गंगाड़ी ब्राह्मण थे या उपजातियाँ थी, कौन कौन सी थी? बहुगुणा, डंगवाल, डोभाल और उनियाल, ठीक है। इनको चौथों की कहा जाता था चांदपुर गढ़ी के दरबार में। अगला देखिए चौफुला। तो चौफुला तो आप ये कई बार पूछा जा चुका है और हम देखते भी हैं इसको। हमारी उत्तराखंड की संस्कृति का एक महत्वपूर्ण ये लोक नृत्य है चौफुला, ठीक है, और स्पेशली गढ़वाल मंडल में ही ज़्यादा प्रचलित है। अगला देखिए चौबटिया। तो चौबटिया देखिए ऑर्चर्ड कंट्री के नाम से भी फेमस है। ऑर्चर्ड कंट्री मतलब फलों का देश, बगीचों का देश, ठीक है। तो अल्मोड़ा जनपद में रानीखेत है, जहाँ पे कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय है। रानीखेत से भी जब 10 किलोमीटर आगे जाते हैं तो वहाँ पे प्रसिद्ध एक सेब गार्डन है, जिसको चौबटिया उद्यान भी कहा जाता है। और चौबटिया उद्यान में एक महत्वपूर्ण प्लेस है, शायद कम लोग जानते होंगे इसको, फल शोध केंद्र या फल शोध संस्थान, ये चौबटिया में ही स्थित है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। फ्रूट रिसर्च सेंटर या फ्रूट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये चौबटिया में है। अगला देखिए चौमू देवता, ये देवता हैं चौमू देवता, जो कि उत्तराखंड के कुमाऊं मंडल में पशुचारक जो समाज होते हैं, जो पशु चराने वाला समाज होता है, पशु वर्ग पे आधारित समाज होता है, तो उनका एक क्षेत्रीय देवता है जिसका मूल माना जाता है चंपावत जनपद के चमलदेव क्षेत्र में। चंपावत जनपद में गुमदेश है, गुमदेश में ही चमलदेव है, यहीं से इस देवता की उत्पत्ति हुई ऐसा माना जाता है, ठीक है। और आपको सिंपली याद रखना है, जो चौमू देवता है इसका संबंध किस वर्ग से है, तो पशु चारक वर्ग का देवता है, ध्यान रखेंगे। ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं कभी-कभी। नेक्स्ट देखिए चौराबाड़ी ताल। तो चौराबाड़ी ताल देखिए इसकी लोकेशन है रुद्रप्रयाग जनपद में, ध्यान रखेंगे। और चौराबाड़ी ताल तब ज़्यादा फेमस हो गया जब 1948 में गांधी जी की हत्या हुई थी, तो उसके बाद गांधी जी की अस्थियों को इस ताल में विसर्जित किया गया। उसके बाद कालांतर में इस ताल को गांधी सरोवर कहा जाने लगा, ठीक है। तो गांधी सरोवर के नाम से फेमस है चौराबाड़ी सरोवर, रुद्रप्रयाग में, ध्यान रखेंगे। अगला है देखिए चौरासी माल। तो चौरासी माल भी मैं आपको चंद वंश में पढ़ा चुका हूँ। चौरासी माल देखिए चंद शासन काल में कुमाऊं मंडल के नैनीताल जनपद का जो तराई क्षेत्र था, उस तराई क्षेत्र को चौरासी माल कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि उस संपूर्ण तराई क्षेत्र का जो क्षेत्रफल था वो चौरासी कोस था, ठीक है, इसलिए इसको चौरासी माल कहा जाता था। और इस चौरासी माल का महत्व काफ़ी ज़्यादा था चंद शासन काल में, क्योंकि इस चौरासी माल क्षेत्र से 9 लाख रुपए की आमदनी प्राप्त होती थी, इसलिए इस क्षेत्र को नौ लखा माल भी कहा जाता था, ठीक है। और इस पूरी घटना का जिक्र नौ लखा माल और चौरासी माल शब्दों का वर्णन अबुल फजल ने अपनी पुस्तक आईने अकबरी में भी किया है। ये महत्वपूर्ण है।
किस पुस्तक में, किस पुस्तक में चौरासी माल का उल्लेख मिलता है? किसमें मिलता है? आईने अकबरी में। ध्यान रखेंगे, किस पुस्तक में नौलखा माल का उल्लेख मिलता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए चौली ताल। तो चौली ताल देखिए देहरादून जनपद में चकराता के निकट स्थित है चौली ताल, ठीक है, ध्यान रखेंगे, जौनसार बावर क्षेत्र में। और यहाँ पर लगता है वीर केसरी चंद मेला, जो कि जौनसार बावर में काफ़ी फेमस है, चकराता में काफ़ी फेमस है वीर केसरी चंद मेला। अगला देखिए चौसवाणी, ठीक है, तो चौसवाणी क्या है, ये गढ़वाल क्षेत्र में प्रचलित एक विशिष्ट व्यंजन है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। गढ़वाल क्षेत्र में प्रचलित विशिष्ट व्यंजन है जिसे उड़द, उड़द बोलते हैं ना, उड़द की दाल बनती है जो, तो उड़द को भिगाया जाता है, उड़द को फिर बारीक पीसा जाता है, उसके बाद उसमें नमक मिर्च वगैरह डाल के इस चौसवांगे को चावलों के साथ खाया जाता है, ठीक है। काफ़ी लजीज ये व्यंजन होता है चौसवांगे। तो गढ़वाल में प्रचलित एक भोज्य व्यंजन है चौसवांगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे भोज्य होना चाहिए, भोजी हो गया है, भोज्य, ठीक है। तो गाइज आज ये उत्तराखंड ज्ञानकोश भाग नौ चौवाणी से महत्वपूर्ण जितनी भी शब्दावली थी वो हमने खत्म की, और I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ऐसे ही ये कारवां चलते रहेगा, लोग आएंगे, बढ़ते रहेंगे, चलते रहेंगे, कारवां बड़ा होगा, कुछ सफल होंगे, कुछ छूट जाएंगे, कुछ आगे बढ़ेंगे। यही ज़िंदगी की रीत है। बस बने रहिए यहाँ पे और अच्छे से अपनी स्टडी कीजिए, अपने लक्ष्य अपने गोल से दूर ना हटिए, साथ ही अपनी खुशियों का भी ख्याल रखिए। जल्द ही मिलूंगा आपको, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।